हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए square यानी कि वर्ग की एक बहुत ही शानदार ट्रिक लेके आया हूँ। इस ट्रिक में हम देखेंगे कि कैसे हम सेकंडों में ही कुछ ऐसे नंबरों का square कर सकते हैं जिसके लास्ट में फाइव आया होगा। ठीक है, आखिरी में कितना आया होगा, आखिरी वाला जो डिजिट होगा, आखिरी वाला जो अंक होगा वो फाइव होगा। तो देखते रहिए इस वीडियो को ध्यान तक और अंत में बताना ना भूलें कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। देखो यहाँ पर ऐसे नंबरों का square करना है, ये ट्रिक सिर्फ उन नंबरों पे लगेगी जिनके आखिरी में फाइव आया होगा। ठीक है, क्या आया होगा? जिनके आखिरी में फाइव आया होगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको ऐसे समझ लेना है कि n into n plus one को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे ट्वेंटी फाइव राइट कर देना है। ठीक है, एक ऐसा नंबर होगा उसमें हम वन को ऐड करेंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे और फिर जो आखिरी डिजिट है उसका square लिखेंगे। कैसे करते हैं वो बताते हैं, आओ देखो। सबसे पहले मान लो कि हमारे पास कोई नंबर है फिफ्टीन, कितना है? कोई नंबर है फिफ्टीन। तो यहाँ पर और यहाँ पर आखिरी में जो फाइव तो आता है तो इसके लिए ट्वेंटी फाइव आएगा, आपको आंख मूंद के राइट कर देना है। इस फाइव का जो square होगा वो ट्वेंटी फाइव आएगा, आपको बिना कुछ सोचे समझे राइट कर देना है, यानी कि फाइव आया ट्वेंटी फाइव। अब सिर्फ इसकी बात हो रही है, तो यहाँ, यहाँ पर आप वन में सबसे पहले वन प्लस कीजिए तो कितना आ जाएगा टू, और इसको इसमें मल्टीप्लाई कीजिए। इसी को मैंने बताया है कि n plus one into n, ठीक है, एन आपका कितना है वन, और इसमें आप एक प्लस कर दीजिए टू, टू वन जा टू, तो आंसर कितना आ जाएगा टू टू फाइव। कितना आ जाएगा टू टू फाइव। समझ में नहीं आया ना, चलो दूसरा करके देखते हैं। अभी क्या करना है, हमने लिया ट्वेंटी फाइव, कितना लिया ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो फाइव का square कितना लिख देंगे ट्वेंटी फाइव, और टू में एक ऐड करेंगे कितना होगा थ्री, और थ्री टू जा सिक्स। ठीक है, क्या करना है, इस टू में एक ऐड करना है, कितना होगा थ्री, और यहाँ पे कितना लिखना है सिक्स। इसी प्रकार से मान लो हमारे पास थर्टी फाइव है और इसको मल्टीप्लाई करना है, मतलब कि इसका square फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? square. तो फाइव का square कितना होगा ट्वेंटी फाइव, इसको ऐसे ही लिख दीजिए, थ्री में एक ऐड कीजिए, इस नंबर में एक जोड़िए, तो थ्री में एक ऐड करेंगे कितना होगा फोर, और फोर से इसमें मल्टीप्लाई कीजिए, फोर थ्री जा ट्वेल्व, हो गया आंसर कितना वन टू टू फाइव। ठीक है, चलो एक और देख लेते हैं। मान लो कि हमारे पास फोर्टी फाइव है, कितना है फोर्टी फाइव, तो फाइव का square ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए और इस फोर में एक ऐड कीजिए, कितना होगा फाइव, और फाइव को फोर में मल्टीप्लाई कीजिए कितना आ गया ट्वेंटी, यानी कि टू जीरो टू फाइव आएगा। ठीक है, अगर मान लो 55 होगा तब कैसे करोगे? देखो 5 का square 25, 5 में एक ऐड करो, ये जो टेंस पे प्लेस है इस पे एक ऐड करो, कितना होगा? 6, और 6 को 5 में मल्टीप्लाई करो, 6 5 5 जा 30, 3 0 2 5, ठीक है। तो अब इसको हम अप्लाई कैसे करेंगे वो देख लेते हैं, ठीक है। इनको अप्लाई कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। आप समझ गए ना, जो 5 है उसके लिए 25 लिखना है और जो उसके आगे एक नंबर है टेंस पे उसमें एक ऐड करके और फिर उसी में मल्टीप्लाई कर देना है। देखो ये हमारा 15, 15 का 5 25 लिखना है और वन में, इस वन में एक ऐड करना है, 2 आ जाएगा, टू वन जा टू। फिर इसका लिखना है 25, आप सबसे पहले 25 लिखते चले जाइए, ठीक है। आप सब में कितना 25 लिखते चले जाइए, ये 25 होगा ही होगा। कब होगा? जब आखिरी में 5 आया होगा। यहाँ भी आप 25 लिखते चले जाइए, यहाँ भी 25 और यहाँ भी 25। अब बात करते हैं कि जो नंबर बच गया, जैसे यहाँ पे 2 बच गया तो 2 में 1 ऐड करो 3, 3 2 जा 6, ये 3 है, 3 में एक ऐड करोगे 4, 4 3 जा 12, 5, 4 है यहाँ पर तो 5 4 जा 20, 5 है तो 5 में एक ऐड करोगे 6 आएगा, फिर इसी में मल्टीप्लाई करो 6 5 जा 30, 6 है, 6 में एक, एक ऐड करो कितना होगा 7, 7 6 जा 42, 7 है, 7 में एक ऐड करो कितना होगा 8, और 8 में 7 को मल्टीप्लाई करो तो कितना होगा 56। यहाँ पे कितना है 8, 8 में एक ऐड करोगे कितना होगा 9, और 9 8 जा 72, 9 है, 9 में एक ऐड करोगे कितना होगा 10, 10 9 जा 90, 10 है, 10 में एक ऐड करोगे 11, 11 10 जा 110 हो गया, ठीक है। तो ये हमारी शानदार ट्रिक रही। आप बताइए आपको ये ट्रिक कैसी लगी, ठीक है। अगर ये वीडियो लाइक, अ, पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।